हेलो स्टूडेंट, आज हमारी ग्रामर की नेक्स्ट क्लास है और हम ग्रामर में नेक्स्ट रूल देखेंगे। तो देखिए आज का रूल क्या है, when the subject, आज का रूल क्या है, when the subject, when the subject of the verb, जब सब्जेक्ट का verb is a relative pronoun, क्या हो, रिलेटिव प्रोनाउन हो। ये रिलेटिव प्रोनाउन क्या होता है, रिलेटिव प्रोनाउन प्रोनाउन का एक पार्ट होता है रिलेटिव प्रोनाउन। कुछ बच्चे पढ़ भी चुके होंगे, उसी का है ये पार्ट। The verb agrees, तो वर्ब सहमत होगी या आएगी, विथ the antecedent, किसके साथ, एंटेसीडेंट के साथ, ऑफ the relative pronoun, किसके, रिलेटिव प्रोनाउन के। अब ये एंटेसीडेंट क्या होता है, एंटेसीडेंट वो होता है जो रिलेटिव प्रोनाउन के पहले का सब्जेक्ट आता है, उसे एंटेसीडेंट कहते हैं। देखिए जैसे एग्जाम्पल में है, I who is your friend will guard your interests, मतलब रिलेटिव प्रोनाउन इसमें क्या है, हु है। इसमें रिलेटिव प्रोनाउन क्या है, हु। तो उसके बाद रिलेटिव प्रोनाउन के पहले जो सब्जेक्ट आएगा उसे क्या कहेंगे, एंटेसीडेंट। तो रिलेटिव प्रोनाउन के पहले का सब्जेक्ट क्या है, आई, आई है, तो आई के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या लगना चाहिए, आर एम, सॉरी क्या लगना चाहिए, एम। आई के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या लगेगा, एम is नहीं लगेगा, बाकी ये सेंटेंस सही हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, they have ordered the equipment that are needed for their project. तो इसमें सबसे पहले हम क्या ढूंढेंगे, इसमें सबसे पहले हम ढूंढेंगे रिलेटिव प्रोनाउन। तो इसमें रिलेटिव प्रोनाउन क्या है, दैट। इसमें रिलेटिव प्रोनाउन क्या है, दैट। तो दैट के पहले का सब्जेक्ट क्या है, the equipment. अब इक्विपमेंट क्या होता है, अनकाउंटेबल नाउन होता है। इक्विपमेंट क्या होता है, अनकाउंटेबल नाउन। और अनकाउंटेबल नाउन के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का यूज होता है, प्लूरल वर्ब का यूज नहीं होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आर नहीं होगा, क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर इज होगा। यहाँ पर आर नहीं होगा, क्या होगा, इज होगा। ये सेंटेंस सही हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए क्या है हमारा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, the man who were singing a song in the party last night wants to meet you. तो क्या होगा यहाँ पर, पहले सबसे पहले हम लोग क्या ढूंढेंगे, सबसे पहले हम लोग ढूंढेंगे रिलेटिव प्रोनाउन। तो रिलेटिव प्रोनाउन क्या है, हु। रिलेटिव प्रोनाउन क्या है, हु। और उसके पहले आया हुआ सब्जेक्ट क्या होगा, एंटेसीडेंट। और वर्ब का कैसे लगाएंगे, एंटेसीडेंट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर the man singular है तो वर्ब यहाँ पर क्या हो जाएगी, वर नहीं, क्या होगा, वॉज। यहाँ पर किसका यूज होगा, वॉज का। तो हमारे ये भी सेंटेंस सही हो जाएगा। अगर आप लोगों को वीडियो कम समझ में आया होगा तो एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा, समझ में आ जाएगा। तो हम आज के लिए इतना ज्ञान काफ़ी है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है और हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। और, और सबसे ज़रूरी बात क्या है, आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा क्लास के अकॉर्डिंग। Thank you.